आप हैं विहार संबादाता के शाथ और मैं हूँ मनोच चतुरवेदी जीतन राम माजी जो है उन्होंने हमला बोला है पसुपती पारस पर पसुपती पारस की संसदी बोर्ड की मीटिंग चल रही है चिराग पासवान के संसदी बोर्ड की मीटिंग दिल्ली में चल रही है प नहीं पर पसुपती पारस को भाजपा ने किनारे कर दिया है पसुपती पारस अब आगे का रास्ता तलास रहें लेकिन जीतन राम माजी ने तंज कसा है कहा है कि बहुत दीन से वो गड़बर कर रहे थे और साइद उनकी मती मारी गई थी जदी अभी भी सही तरीके से इंडि क्या पिर देखे उनकी अपनी बात है वो दो तरह की बात बोल रहे थे पहले तो बोल रहे थे कि हम एंडिय का सिपाही है तो इस माने एक सिपाही एगर है तो सिपाही को जो आदेश होता है पलन करना चाहिए लेकिन उसके बाद मत्रि मालस से इस्तिफार दे दिये हैं तो इसका मतलब है कि सच्चा एंडिये के वो सिपाही नहीं है, अगर होते तो ऐसा नहीं करते, तो इसलिए यह उनकी बात है, उस पर हम एही करके और कोई ज्यादा बात नहीं करना चाहिए। चिराग को पांच सिट मिला जब आपको मात रेक सिट मिला इस पर आपको देखिए। आप मेरे पॉलिटिकल जीवन को समझिए। उनईस तो असी में हम टिकट मांगा था। टिकट मिला। उसके बाद एदम इमनदारी से कहना चाहते हैं चिराग के बाद ना तो मैंने टिकट मांगा ना तो मंत्र मंत्री पत्र मांगा। अब मुख मंत्री का तो कोई सवाले नहीं था। लेजिन सब बिला। उसी परकाद से जब नितीश कुमार जी सर्ट रख देएं कि हमारे पाटी में मर्ज कर जा। हमारे सारे रहें का इन फाइल लेव बताया कि नहीं मर्ज नहीं करना है। ये कन्वे किया तो उन्होंने कहा कि बाहर जाओ। तो हम बाहर आ गए और धन्यवाद देते हैं नहीं भाई मोदी जी को और अमिश आजी को कि जैसे ही बाहर आये दो दिन के अंदर ही हमारा बुलावा वहां आया और हम वहां गए और हम कहा कि हम पुल्न समर्पन के साथ आपके साथ आए हैं। हमारा कोई थर्म कंडिशन नहीं है। सबसे बड़ी बात ही है। जितना आमियत महदें भाई मोदी जी जीतन मांजी को दिये हैं देते हैं जो सब आप लोग जानते हैं। जाहे उपिया के उन्डिय के बैठक में हमको तरजी दिया। और रिसीव करने में उनको तरजी दिया। कि नड़ा के वास हमारा ही नमर था। फिर बाजपेई जी के पुर्ने तिथी पर भी किसी को नहीं बोले हमको बोले जीतन जी आप भी माल आर्पन कर लीजे। तो यह क्या सो करता है। फिर हमारे पर्ति बिधान सहवा में बिहार में कुछ बाते हुई हम उसको बुरा नहीं माना। लेकिन हम धन्यवाद देते हैं माननी नरेंद्र मोडी जी को कि हमारी चर्चा उन्होंने तेलंगना के मिटिंग में किया राजस्थान के मिटिंग में किया। तो हम तो इसी से गदगद हैं, कि नरेंद मुदी जी इतना हमको जो दुनिया का सबसे लोग प्रिय नेता है, वो हमको इतना तरजी देते हैं, तो सीर्ट तो इमिटरियल है, लेकिन उसके बावजूद भी एक सीर्ट उने गया का दिया, हम इसके लिए उनको धन्यवाद देत हम चाहेंगे, दस पर्टिस का घोट जाएगा, इसलिए हम इंडिये को 400 सीट मिले बिहार में, इसके लिए हम सारा सक्ती लगा देंगे, और नरेंद मोदी जी पुना भारत के प्रद्धान मंत्री स्टिस्की आर हो जाएं, और जो कह रहे हैं कि 400 सीट से उपर लाएंगे, उ रास्ती एध्यक्स हैं, और रास्ती एध्यक्स दिजदीन निया करेंगे, उस दिन नomination करेंगे, वैसे नomination करने के लिए सारी पर्टिरिया के लिए हम तयार हैं तो सुन ली आपने जीतन राम माजी ने सीधे का आया कि बहुत दिन से गड़बड कर रहे थे जिसकी सजा उनको दी गई है जदी सही तरीके से अभी भी रहेंगे तो निसी तोर पर कुछ न कुछ उने हासिल होगा कैमरामेन प्रेम के शाथ मनोच चतुरवेदी पटना